हेलो फ्रेंड्स, हमारा आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम घात और घातांक के बारे में जानेंगे, जिन्हें exponent भी कहा जाता है। सबसे पहले हम देखेंगे कि ए, जिसे हम अचर भी कहते हैं, वेरिएबल यानी कि अचर कहते हैं। अचर यानी इसकी वैल्यू हम कुछ भी रख सकते हैं, जैसे कि कोई भी नंबर रख सकते हैं, वन टू थ्री फोर एनीथिंग, कोई भी नंबर रख सकते हैं। सबसे पहले हम शुरू करेंगे रूल नंबर वन से, जिसमें दे रखा है कि ए को चार बार मल्टीप्लाई किया गया है। चार बार मल्टीप्लाई करते हैं तो लिखते हैं ए की पावर फोर, जैसे कि हमने कई बार देखा भी है, जैसे कि टू की पावर थ्री लिखा है। इसका मतलब ये होता है कि टू को थ्री बार मल्टीप्लाई करना है, जैसे कि इस तरह से। तो इसी तरह से ये भी लिखा गया है A multiply by A multiply by A और मल्टीप्लाई बाय ए, मतलब चार बार वन टू थ्री फोर, चार बार गुणा किया गया है, इसलिए इसको ए की पावर फोर में लिखा गया है। सेकेंड रूल की तरफ हम आते हैं तो सेकेंड रूल हमको ये बताता है ए की power m multiply by A की पावर एन हो तो इसमें क्या होता है कि सबसे पहले बेस ए और ए बेस सेम है तो उसकी पावर जो होती हैं वो ऐड हो जाती हैं। इसको हम एग्जांपल से समझते हैं, जैसे कि टू की पावर थ्री है मल्टीप्लाई बाय टू की पावर फाइव है, इसमें बेस टू और टू सेम है तो इसकी जो पावर्स होती है थ्री और फाइव दोनों ऐड हो जाएंगी। तो इसको हम लिख सकते हैं टू की power three plus five equals to two की पावर एट। इस एग्जाम्पल से हम समझ सकते हैं इसको। थर्ड लॉ की तरफ हम आते हैं। इसमें दे रखा है कि ए की पावर एम है और ब्रैकेट के बाहर एन पावर लगी हुई है उस पर, तो इसको हम लिख सकते हैं ए की power m multiply by n, यानी कि पावर जो है वो आपस में मल्टीप्लाई हो रही है। तो इसको हम एग्जाम्पल से समझते हैं, जैसे कि टू की पावर फोर और ब्रैकेट के बाहर लिखा हुआ है फाइव, तो इसमें ये हो जाएगा टू की power four multiply by five, तो इक्वल्स टू टू की पावर फोर और फाइव को मल्टीप्लाई करेंगे तो टू की पावर ट्वेंटी। ये इस एग्जाम्पल से हम समझ सकते हैं। नेक्स्ट लॉ की तरफ हम आते हैं, ए की power m divide by A की पावर एन। यहाँ पर दोनों में बेस सेम है, बेस सेम है लेकिन पावर जो है वो दोनों अलग अलग है और बीच में डिवाइड का साइन है, तो डिवाइड का साइन है मीन्स एम में से एन को माइनस कर देंगे हम। तो एग्जाम्पल से देखते हैं, जैसे कि टू की पावर फाइव है डिवाइड बाय टू की पावर थ्री, तो यहाँ पर बेस तो सेम है, हम पावर को माइनस कर देंगे, टू की power five minus three equals to two की पावर टू, ये हो गया। अब पांचवा रूल जो है हमारा वो ये कहता है कि ए की power m multiply by B की पावर एम होता है, तो इक्वल्स टू में क्या आएगा कि दोनों की पावर तो दोनों की सेम है लेकिन जो बेस है वो दोनों का अलग अलग है। तो हम सबसे पहले जो पावर है उसको लिख लेंगे और जो बेस है उनको आपस में मल्टीप्लाई कर लेंगे। इसको एग्जांपल से समझते हैं, जैसे कि टू की पावर फाइव मल्टीप्लाई बाय थ्री की पावर फाइव, तो इसमें हम देखते हैं कि टू की पावर फाइव और थ्री की पावर फाइव, तो पावर तो दोनों की सेम है, लेकिन जो बेस है वो दोनों का अलग अलग होता है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, पावर को लिख लेंगे ब्रैकेट के बाहर और जो बेस है उन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, two multiply by three equals to हो जाएगा सिक्स की पावर फाइव। इस तरह से हम इसको समझ सकते हैं। नेक्स्ट जो लॉ है वो कहता है ए अपॉन बी की पावर एम है, जो होल पावर है दोनों की, तो इसको हम अलग अलग तरीके से भी लिख सकते हैं। जैसे कि हम समझते हैं टू बाय थ्री की पावर है फाइव, तो इसको हम अलग अलग से भी सेपरेट आउट करके भी लिख सकते हैं, जैसे कि टू की पावर फाइव अपॉन थ्री की पावर फाइव, इस तरीके से भी, और फिर हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट रूल जो है वो कहता है ए की power zero equals to one होता है। तो ए हमारे यहाँ पर वेरिएबल है, जैसे कोई भी नंबर हम लिख सकते हैं, जैसे कि टू हो गया, टू की पावर जो जीरो है तो इसका मतलब है वन। इसकी जगह टेन हो गया, टेन की पावर अगर ज़ीरो लेते हैं तो उसका भी मीनिंग होता है कि वन। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ। तो ए की पावर माइनस में एम है, तो इस पावर को पॉजिटिव करने के लिए हम उसको डिनोमीटर में लेके जाएंगे तो वन अपॉन ए की पावर एम हो जाएगी। जैसे कि एग्जांपल से समझते हैं, टू की पावर है माइनस का थ्री इक्वल्स टू में हो जाएगा वन अपॉन टू की पावर थ्री हो जाएगा, कि टू की पावर थ्री को हम नीचे लेके आ गए तो वो पॉजिटिव हो गया। इसी तरह से अगला रूल है कि माइनस ए की पावर इवन में एम है, तो माइनस ए की पावर इवन है तो उसका इवन में ए की पावर एम के बराबर ही होगा, वो माइनस का वो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। तो इसको हम एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं, जैसे कि माइनस टू की पावर हो गई सिक्स, तो ये इक्वल होगा टू की पावर सिक्स के, तो दोनों की वैल्यू एक जैसी होगी, कोई भी फ़र्क नहीं होगा। नेक्स्ट जो है वो है माइनस ए की पावर ऑड एम, यानी कि जो पावर है वो ऑड नंबर है। तो जैसे कि एग्जांपल के थ्रू समझते हैं, माइनस टू की पावर फाइव, तो फाइव हमने लिया तो इसमें जो होगा माइनस को बाहर रखेंगे और टू की पावर फाइव करेंगे, जो आंसर आएगा वो माइनस में आना चाहिए, तो ये उसका हो जाएगा। तो आज के इस वीडियो में हमने घात और घातांक से रिलेटेड इनके जो दस मेन फार्मूलाज होते हैं, जो लॉ होते हैं, वो पढ़े। तो सबसे पहले हम रिवाइंड कर लेंगे क्या क्या होते हैं। तो जैसे कि चार जो वेरिएबल है उनको मल्टीप्लाई करते हैं, तो चारों बेस सेम है और सबकी पावर वन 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 है, तो इन चारों को ऐड करके ए की पावर फोर हो जाता है। सेकंड जो है वो है ए की power m multiply by a की power n equals to a की पावर एम प्लस एन, यानी कि दोनों में बेस जो है वो सेम है तो पावर ऐड हो जाती है तो एम प्लस एन। थर्ड जो है वो है ए की पावर एम ब्रैकेट में एन बार की तरफ पावर लगी हुई है, तो बेस तो यही रहेगा ए, और जो पावर जो है वो आपस में मल्टीप्लाई हो जाएगी।
फोर्थ जो है वो है ए की power m divide by a की पावर n। तो इसमें बेस तो सेम है और डिवाइड का ऑप्शन आ रहा है, इसकी वजह से m माइनस एन हो जाएगा। फिफ्थ जो है वो है ए की power m multiply by b की पावर m। यहाँ पर पावर तो सेम है बट जो बेस है वो डिफरेंट है, तो हम सबसे पहले पावर को अलग लिख लेंगे और जो बेस है उनको आपस में मल्टीप्लाई कर लेंगे। नेक्स्ट जो है वो है ए अपॉन बी की होल पावर जो है m है, तो हम इसको सेपरेट पावर भी m के थ्रू लिख सकते हैं, जैसे कि a की पावर m और b की पावर m। नेक्स्ट a की power zero equals to one, always one होता है ये। यहाँ पर a की जगह हम टू रखें, टेन रखें, हंड्रेड रखें, थाउजेंड रखें, कुछ भी रखें, ये ऑलवेज वन ही होगा। नेक्स्ट जो होता है वो है a की पावर माइनस एम, यानी कि जो माइनस में जो पावर होती है उसको पॉजिटिव करने के लिए हम उसको न्यूमरेटर से डिनोमीटर में लेके चले जाते हैं, तो वन अपॉन ए की पावर एम होगा। इस तरह से हम इसको लिख सकते हैं। नेक्स्ट जो है वो माइनस ए की पावर इवन जो है पावर वो इवन में होगी, तो इवन नंबर होता है कि टू फोर सिक्स एट ऐसे चलता रहता है, तो अगर इवन पावर है तो वो पॉजिटिव में हो जाएगा और उसकी पावर पॉजिटिव में लिख लेंगे हम, पॉजिटिव में उसका आंसर आ जाएगा। और लास्ट जो है वो है माइनस ए की पावर ऑड, यानी कि जो पावर है वो ऑड नंबर है, one three five seven etcetera etcetera, तो उस टाइप से माइनस तो बाहर आ जाएगा और ए की पावर एम हो जाएगी, तो वो जो भी आंसर आएगा वो माइनस में आएगा। तो इस तरह से हमने ये लॉज जो पढ़े हैं इसको आप प्रैक्टिस करके भी सीख सकते हैं, और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.